जय श्री कृष्णा दोस्तों, जैसे कि आप सभी जानते हैं गुप्त नवरात्रि चल रहे हैं। गुप्त नवरात्रि की पंचमी तिथि और साथ में शुक्रवार। शुक्रवार के दिन पंचमी तिथि पढ़ना तो बहुत ही ज़्यादा अधिक शुभ है। आप ने अगर ये छोटा सा सरल सा उपाय कर लिया तो आपके जीवन की काफ़ी समस्याएँ दूर होंगी। विश्वास और श्रद्धा के साथ कीजिएगा। कहते हैं ना, जब हम विश्वास के साथ कोई भी कार्य करते हैं तो इसमें हमें सफलता अवश्य मिलती है। कर्म अच्छे करिए, कर्मों का फल आपको हमेशा अच्छा मिलेगा। उसके साथ में उपाय करना बिल्कुल भी ना भूलें, इसलिए कि एक उपाय बदल सकता है आपकी किस्मत। जी हाँ, आपने क्या करना है, बहुत ही सरल, बहुत ही आसान है, ज़्यादा मुश्किल कोई भी परेशानी नहीं है, बहुत आसान तरीके से कर सकती हैं। घर की महिलाएँ ही इस उपाय को करेंगी अपने पति की तरक्की के लिए, बच्चों के भाग्य को उज्जवल करने के लिए, अपने घर में सुख समृद्धि पाने के लिए, ऐश्वर्य, धन, वैभव पाने के लिए। छोटा सा उपाय है, माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करना है। गुप्त नवरात्रि का की पंचमी तिथि है। इस दिन आपने क्या करना है, रात्रि के समय सोने से पहले, रात्रि के समय सोने से पहले, ध्यान से सुन लीजिए, सोने से पहले आपने करना है, हाथ मुंह धो लेंगे, स्वच्छ हो जाएँगे। आपने आटा गूंदना है। आटे में आप एक चुटकी हल्दी मिला देंगे और मिलाने के बाद इस आटे को गूंद लें। गूंदने के बाद इसका आपने पंचमुखी दीपक बनाना है। बहुत आसान तरीके से दीपक बन जाता है। पंचमुखी दीपक आपने बनाना है और आपको क्या करना है, इसके अंदर शुद्ध देसी घी डालना है। इसलिए कि आप ये माँ लक्ष्मी के लिए प्रज्वलित करें। अपने घर में लक्ष्मी वास चाहती हैं, माँ लक्ष्मी का स्थिर वास चाहती हैं, पैसा चाहती हैं, तो आपने इसके अंदर शुद्ध देसी घी ही डालना है। इसके बाद आपने करना क्या है, इसमें जब आपने पंचमुखी दीपक बनाया तो पांच बत्तियां बनाएंगी आप। बत्ती किसकी बनाएंगी, लाल धागे की बनाएंगी, वो भी कौन सा, रोली मोली धागा जो होता है, जो कलावा होता है, हाथ पे बांधा जाता है, उस धागे को आप तोड़ लीजिए और उसकी बत्ती बना दीजिए। पांच बत्ती बना लीजिए, पंचमुखी दीपक है, एक एक बत्ती लगा दीजिए, घी भर दीजिए। अब आपने करना क्या है, लौंग लेनी है। कितनी लौंग लेंगे, नौ लौंग गिन के लेंगे। हर माँ के रूप के हिसाब से आपने नौ लौंग लेनी है। गुप्त नवरात्रि चल रही है तो आपने नौ लौंग फूल वाली लेनी है, टूटी फूटी नहीं होगी, इस बात का ध्यान रखेंगे। नौ की नौ लौंग आपने इस दीपक में डाल देनी है। अब आपने करना क्या है, इस दीपक को आपने कहाँ जलाना है, ये ध्यान से सुन लीजिए। यह दीपक आप अपने मुख्य दरवाजे पे अंदर की तरफ जलाएंगे। आपने गेट बंद कर रखा है, रात्रि का समय नौ से बारह के बीच में ये दीपक प्रज्वलित करना है, तो आपने अंदर से जलाना है, ना कि बाहर से जलाना है। ये दीपक आप अंदर से जलाएंगी और जला के बिल्कुल मुख्य गेट के पास कोने पे रखेंगे, मगर डायरेक्ट जमीन पे नहीं रखेंगे, ये भी ध्यान से सुन लीजिए। आपने अक्षत, जब हम लक्ष्मी माँ का वास चाहते हैं अपने घर में तो कोई भी दीपक ऐसे नहीं रखते हैं, दीपक पे पहले आसन देते हैं। तो अब थोड़ा सा अक्षत लेंगे, साबुत चावल जिसे बोलते हैं, उसे रखकर फिर उसके ऊपर दीपक रखेंगे, दीपक प्रज्वलित करेंगे और मत्थे से लगाएंगे, माँ लक्ष्मी से प्रार्थना करेंगे आपके घर में स्थिर वास करें। दीपक प्रज्वलित करके आप तब सोएंगे। सोने सो जाइए। सुबह फिर जब अगले दिन शनिवार का दिन है, आप जब उठेंगे, उठ के क्या करेंगे, इस दीपक को उठाएंगे। दीपक ठंडा हो चुका होगा, जो जल चुकी होगी, आपने धागे इसमें से निकाल देने हैं।
लौंग उसी में पड़ी रहने देना, इसका आप पेड़ा बना देना, गोल गोल करके पेड़ा बना देना। गोल जब आप पेड़ा बना लेंगे तो सबसे पहले सर्वप्रथम आपने कुछ नहीं करना है, गेट खोलेंगे, आपने ये आटे का जो पेड़ा है, लोई है, बना के किसे खिलानी है? गौ माता को। सीधा पहुंच जाएंगे गौ माता के पास और गौ माता को खिला के हाथ जोड़ के प्रार्थना करेंगे कि हे मैया, मेरे घर की जितनी विघ्न बाधाएं हैं उन्हें आप दूर करें, मेरे घर की हर परेशानी को दूर करें और मेरे घर में माँ लक्ष्मी का स्थिर वास हो। छोटा सा अचूक सा उपाय। उसके बाद घर आए, अपने घर में साफ सफाई करें और बाहर मुख्य दरवाजे को धुलें, माँ लक्ष्मी की पूजा आराधना करें, माँ दुर्गा की पूजा आराधना करें। इसलिए कि शनिवार और षष्ठी है, षष्ठी तिथि लग चुकी है तो माँ कात्यायनी की पूजा आराधना होगी। तो जिस भी प्रकार से आप माँ की पूजा आराधना करना चाहते हैं, विधि विधान से पूजा आराधना करें, माँ से प्रार्थना करें कि आपके घर की जितनी विघ्न बाधाएं हैं उसे दूर करें और माँ लक्ष्मी स्थिर वास करें। छोटा सा अचूक सा उपाय जरूर से जरूर इस दिन रात्रि के समय करें। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, सब लोगों का भला होना चाहिए। छोटा सा दीपक प्रज्वलित करना है रात्रि के समय, बस चमत्कार फिर खुली आंखों से आप देखेंगे। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक करें और हाँ, कमेंट्स बॉक्स में जय श्री कृष्णा लिखना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अब मुझे आगे दीजिए, फिर आऊंगी इसी तरह की छोटे छोटे से अचूक से उपाय के साथ में। जय श्री कृष्णा।